Hello guys, मैं आपके लिए Bodybuilding World से news और updates lekar aaya hoon। तो सबसे पहले news है manoj patil की तरफ से। तो manoj patil ने अपने Instagram पर कुछ वीडियोस पोस्ट करी और उसमें उन्होंने अपने haters के बारे में कुछ बात करी। मतलब manoj patil को पर्टिकुलर रीजन के लिए हेट मिल रहा है। वो जो टिकटॉक के लिए वीडियोस बनाते हैं और उसे Instagram पर पोस्ट करते हैं, उसके लिए उनके फैंस की तरफ से उन्हें हेट मिल रहा है। फैंस उन्हें बोल रहे हैं कि आप टिकटॉक की वीडियोस क्यों बना रहे हैं, आप बॉडी बिल्डर हैं, बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड वीडियो बनाओ, टिकटॉक पर वीडियो क्यों बनाते हैं। तो इसके बारे में manoj patil ने बात करी, तो उसमें उन्होंने क्या कहा ये सुन लेते हैं।
भाई लोग, मुझे एक क्वेश्चन है आप सभी से कि आ, मैं टिकटॉक की वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो बहुत सारे लड़के लोग वहाँ पे comment करते कि आप बॉडी बिल्डर हो और आपको ये सब कुछ सूट नहीं करता। और आज मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे ऐसे बात कर रहे हैं। और एक ज़माना था जब बॉडी बिल्डिंग, जब बॉडी बिल्डर जब सिर्फ बॉडी बिल्डिंग करते थे, उस टाइम पे बहुत सारे लड़के लोग मैसेज करते थे, वही लड़के लोग मैसेज करते थे कि बॉडी बॉडी बिल्डर्स को बॉडी बिल्डिंग के सिवा सिवा कुछ नहीं आता, उनको सिर्फ लिफ्ट वेट लिफ्ट करना पता होता है, उनके यहाँ पे कुछ अकल ही नहीं होती, पूरा का पूरा घुटनों में होता है या फिर बॉडी के अंदर मसल्स में होता है। और आज जब एक फिटनेस एथलीट बॉडी बिल्डर कुछ अच्छा कर रहा है, टैलेंट दिखा रहा है, अपना सिंगिंग कर रहा है, एक्टिंग कर रहा है, तो आपको अभी फिर से क्यों दर्द हो रहा है मेरे भाई? आप क्या चाहते हो लाइफ से? मतलब क्यों, क्या चाहते हो आप, मुझे बताना चाहते हो, बताओगे कोई? मतलब ऐसे तो नहीं है ना कि हम लोग बॉडी बिल्डर है तो एक हम जानवर है, या फिर हम जानवर है तो बॉडी बिल्डर है तो बॉडी बिल्डिंग से बॉडी बिल्डर से बॉडी बिल्डिंग करेंगे और घर पे या फिर घर के बाहर जब रहेंगे तो ओनली वेट लिफ्ट करेंगे गधे की तरह। तो नहीं ना भाई, हमारी भी लाइफ है, हमें भी बहुत सारी चीज़ सारी चीज़ें करनी होती है, हमको एंजॉय करना होता है लाइफ को, हमको भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हमें अच्छी लगती करने के लिए, राइट।
तो सेकेंड news गुड news है। तो हमारे इंडिया के मेंस फिजिक के एथलीट manoj patil, Siddhant jaiswal, afroz Khan, nishant bansal और lovish wahi, इन सारों ने एक सरप्राइज अनाउंसमेंट करा। मतलब उन्होंने अपने Instagram पेजेस पर एक सरप्राइज पोस्ट डाली और उसमें कहा कि हमारे इंडिया के जो मेंस फिजिक एथलीट है, ये पांचों जिनके मैंने नाम लिए, वो पांचों जन एक ही शो में कम्पीट करने जा रहे हैं, Thailand pro, जो कि नवंबर में होने वाला है। इस शो में ये पांचों जन कम्पीट करने वाले हैं। इसके बारे में इन पांचों ने पोस्ट डाले अपने Instagram पर और लोगों से पूछा कि आप गेस करें हम किस शो में कम्पीट करने जा रहे हैं। तो लोगों ने बहुत सारे गेसेस करे। मुझे भी लग रहा था क्या वो मॉन्स्टर जिम प्रो शो में कम्पीट करने वाले हैं जो नवंबर में होने वाला है। बहुत सारे शो नवंबर में होने वाले हैं, लगभग 5 शो होने वाले हैं नवंबर में मेंस फिजिक डिवीजन के। तो एक फैन ने manoj patil के Instagram पर एक comment किया, उसमें उन्होंने पूछा कि सैन एंटोनियो शो में आप कम्पीट करने वाले हैं। तो manoj patil ने कहा नहीं, Thailand pro, मतलब ये कंफर्म हो गया है कि ये पांचों जन Thailand pro में कम्पीट करने जा रहे हैं। इसके बाद एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ manoj patil, afroz Khan, nishant bansal और lovish wahi, ये चारों तो प्रो है, पर Siddhant jaiswal अभी प्रो नहीं बने। तो इसके बारे में Siddhant jaiswal ने अपने Instagram पर बात करी और उसमें उन्होंने कहा, मुझे ये उम्मीद है कि नवंबर से पहले मैं प्रो बन जाऊंगा और इन चारों के साथ मैं नवंबर में स्टेज शेयर करूंगा Thailand pro का। तो यही सारा कुछ सीन है। तो आपको क्या लगता है? तो थर्ड न्यूज़ है sergio oliva jr की तरफ से। तो सर्जियो ने अपने Instagram पर अपना एक वर्कआउट वीडियो डाला है। उस वर्कआउट वीडियो में वो अपनी बॉडी को पुश कर रहे हैं, मतलब फर्दर लिमिट्स पुश कर रहे हैं। सर्जियो ने पिछले कुछ दिनों में अर्नोल्ड क्लासिक में कम्पीट किया था और उसमें उनकी प्लेस आई थी फिफ्थ। यह उनकी करियर की सबसे बेस्ट प्लेसिंग थी और उनका जो अर्नोल्ड क्लासिक का पैकेज था वो भी उनके करियर का सबसे बेस्ट था। तो मुझे लगता है सर्जियो इस फॉर्म को बरकरार रखना चाहते हैं। उन्होंने इस शो में जो कंडीशनिंग लेवल अचीव करी थी उसे मेंटेन करना चाहते हैं। और मुझे यह लगता है कि सर्जियो ने अभी भी Mr.olympia के लिए क्वालिफाई नहीं किया है, तो वो जल्द से जल्द जो शो होने वाला है उसमें कम्पीट करके Mr.olympia के लिए क्वालिफिकेशन हासिल करना चाहते हैं। तो फिर से ऑफ सीजन ना करके यही अपना फॉर्म मेंटेन करके जो आने वाला शो है उसमें कम्पीट करके अपना Mr.olympia का क्वालिफिकेशन हासिल करना चाहते हैं। तो आपका क्या मानना है, हमें जरूर comment बॉक्स में बताइए। तो फोर्थ न्यूज़ है sadik hardzovik की तरफ से। तो sadik hardzovik ने अपने Instagram पर अपना एक पोजिंग update डाला है। तो इस पोजिंग update में वो क्लासिक फिजिक के पोजेस हिट कर रहे हैं। तो हमारे एक भाई हैं, उन्होंने पूछा था कि sadik hardzovik के फ्यूचर प्लान्स के बारे में बताओ। तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि sadik hardzovik क्लासिक फिजिक में ही कम्पीट करेंगे, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा मसल मास गेन किया है। वो जनरली अपने वर्कआउट वीडियोस में क्लासिक फिजिक पोजेस ही हिट करते हैं। तो मुझे भी यही लगता है sadik hardzovik को क्लासिक फिजिक में ही कम्पीट करना होगा, क्योंकि उन्होंने इतनी मेहनत से जो मसल मास गेन किया है उसे इतनी ईजिली लूज क्यों करे। तो पांचवा update है brandon handricson की तरफ से। तो brandon handricson ने अपने Instagram पर अपना एक पोजिंग वीडियो डाला है। उस पोजिंग वीडियो में वो बहुत अच्छे लग रहे हैं। उन्होंने अपनी एक कंडीशनिंग लेवल मेंटेन रखी है। और इस पोजिंग update में एक खास बात यह है कि brandon handricson ने अपने लेग्स को शो करा है। तो जनरली मेंस फिजिक के एथलीट्स को क्रिटिसाइज किया जाता है उनकी लेग्स की वजह से। मेंस फिजिक डिवीजन में अपने लेग्स को शो नहीं करना होता है, तो बहुत सारे मेंस फिजिक के एथलीट अपने लेग्स को ट्रेन ही नहीं करते। पर brandon handricson के लेग्स को देखकर मेरा मन में एक ही ख्याल आया, इतने बड़े लेग्स, अगर brandon handricson थोड़ा सा और ज़्यादा साइज गेन करे तो वो क्लासिक फिजिक के लिए भी फिट हो सकते हैं। अगर brandon handricson फ्यूचर में क्लासिक फिजिक में कम्पीट करना चाहे तो उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। तो लास्ट न्यूज़ है antoinev valiant की तरफ से। तो antoinev valiant ने अपने Instagram पर अपना एक फिजिक update डाला है। तो इस फिजिक update में एंटोनियो 4 से 5 वीक्स आउट लग रहे हैं। पिछले साल एंटोनियो का बाइसेप टीयर हुआ था, तो इस फिजिक update में कोई भी डिफॉर्मेशन नजर नहीं आ रहा है। उनके बाइसेप एकदम नॉर्मल लग रहे हैं। इस फिजिक update में एंटोनियो बहुत ज़्यादा मस्कुलर लग रहे हैं।
पर उनके साथ कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी हैं। उनकी फिजिक एस्थेटिकली प्लीजेंट नहीं है, उनकी वेस्ट वाइड है, उनका वी टेपर इतना कुछ खास नहीं है। तो हमें देखना होगा कि एंटोनियो स्टेज पर कैसे लगते हैं, कैसे नजर आते हैं। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करो और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए सब्सक्राइब भी जरूर करो। और हाँ, अगर आपके पास बॉडी बिल्डिंग फील्ड से रिलेटेड कोई न्यूज़ है तो हमें Instagram पर जरूर शेयर कीजिए। हमारे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.